मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम जो विषय पढ़ेंगे वो है नल दमयंती, यानी कि एक लोक नाटक है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे और इसके रचयिता है लखमीचंद। अगर आप बच्चों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक और शेयर कीजिए और आप मुझे WhatsApp, Instagram और telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों, जो नल और दमयंती है ये एक ऐसी कथा है जिसमें प्रेम और पीड़ा दोनों के ही अंश आपको दिखाई देंगे। यह कथा इतनी प्रभावशाली सिद्ध हुई कि इसमें भारत के नहीं बल्कि विदेशी लेखक भी इससे अत्यधिक प्रभावित हुए। दमयंती जो थी वो भीम राजा की पुत्री थी, जो कि विदर्भ देश के राजा थे, और जो नल थे वो वीरसेन के पुत्र थे, जो कि निषाद देश के रा, में राज्य किया करते थे। नल बहुत ही गुणवान, सुंदर, सत्यवादी, सबके प्रिय और ब्राह्मण भक्त थे। वे वीर पराक्रमी योद्धा थे और अस्त्र शस्त्र विद्या में वो निपुण थे। लेकिन साथ ही उनमें एक बुरी आदत भी थी कि उनको जुआ खेलने का शौक था। और इसी प्रकार दमयंती जो थी, उनके पिता भीम भी नल की तरह ही पराक्रमी योद्धा थे। राजा भीम ने एक बार ऋषि दमन को प्रसन्न करके उनसे संतान का वरदान प्राप्त किया था। उनके वरदान से उन्हें चार संतान प्राप्त हुई थी और जिसमें कि तीन पुत्र और एक पुत्री थी। पुत्रों के नाम थे दम, दांत और दमन, और जो पुत्री थी उनका नाम था दमयंती। दमयंती जो थी वो बहुत ही गुणवान थी, लक्ष्मी के समान रूपवती थी और सर्वगुण संपन्न थी। उन दिनों कितने ही लोगों का निषाद और विदर्भ दोनों ही देशों में आना जाना लगा रहता था। जो लोग निषाद से विदर्भ आते थे वे दमयंती के सामने नल के गुणों की प्रशंसा किया करते थे, और जो लोग विदर्भ से निषाद जाते थे वे दमयंती की प्रशंसा नल के सामने करते थे। तो दोनों की एक दूसरे के सामने प्रशंसा सुनकर तो क्या हुआ कि दोनों के ही हृदय में एक दूसरे के लिए आकर्षण पैदा हो गया। एक दिन राजा नल ने अपने महल में उद्यान में हंसों को देखा। नल ने एक हंस को पकड़ लिया तो तब उस हंस ने नल से कहा कि मुझे छोड़ दीजिए, मैं दमयंती के पास जाकर आपके गुणों का इतना वर्णन करूंगा कि वो आपको वर चुन लेगी। यह सुनकर नल उस हंस को छोड़ देता है और वह उड़कर विदर्भ देश चला जाता है। जब दमयंती हंसों को देखती है तो वो उस उनको पकड़ने के लिए दौड़ती है। तभी वह हंस बोल पड़ता है कि निषाद देश का राजा राजा जो है नल, वो बहुत ही अश्वनी कुमार के समान सुंदर है, यानी कि उसके रूप का बखान करने लगता है वो। नल के समान सुंदर और पराक्रमी तुम्हें और कोई भी नहीं मिलेगा। अगर तुम नल की पत्नी हो जाओगी तो तुम्हारा जन्म और रूप दोनों ही सफल हो जाएंगे। जैसे तुम स्त्रियों में रत्न के समान हो, वैसे ही नल भी पुरुषों में भूषण के समान है। तुम दोनों की जोड़ी बहुत ही सुंदर होगी।
इस प्रकार से नल की जो प्रशंसा की हंस ने दमयंती के सामने, तो दमयंती यह सुनकर हंस से कहती है कि तुम निषाद देश जब लौट कर जाओगे तो राजा हंस, राजा नल से भी ऐसा ही कहना, मेरी प्रशंसा में ये सब कहना जो तुमने मेरे सामने नल के कहा है। और नल को भी दमयंती का संदेश दे देता है कि भाई जो दमयंती है उसकी वो प्रशंसा कर देता है। उधर दमयंती नल की इतनी प्रशंसा सुनकर मन ही मन उनसे प्रेम करने लगती है। रात दिन वह नल के ख्यालों में इतना अधिक खो जाती है कि उसका स्वास्थ्य खराब रहने लगता है। जब दमयंती के पिता को, भीम को इस उसके अस्वस्थ होने की सूचना मिलती है तो वह निर्णय लेते हैं कि मेरी पुत्री विवाह योग्य हो गई है, उसका स्वयंवर कर देना चाहिए। तो वे सब राजाओं को स्वयंवर का नियंत्रण भेज देते हैं। इसके बाद कई देशों के राजा हाथी, घोड़े तथा रथों को लेकर स्वयंवर में हिस्सा लेने के लिए पहुंच जाते हैं। राजा भीम भी उनके आदर सत्कार की पूरी व्यवस्था करते हैं। दमयंती के स्वयंवर का समाचार देवताओं को भी मिल जाता है। तो इंद्रदेव अपनी मंडली के साथ यानी कि अग्नि, वरुण और यम को साथ लेकर स्वयंवर में हिस्सा लेने के लिए रवाना हो जाते हैं। जब देवता स्वर्ग से नीचे उतर रहे होते हैं तब वे नल को भी स्वयंवर में जाते हुए देखते हैं। देवताओं ने नीचे उतरकर राजा नल से कहा कि नल, आप बड़े अलौकिक हैं, क्या आप हमारी सहायता करने के लिए दूत बन जाएंगे? नल ने इस दूत बनना स्वीकार कर लिया, लेकिन फिर उसने पूछा कि आप लोग कौन हैं और मुझे ही दूत बनाकर कहाँ भेजना चाहते हैं, ऐसा कौन सा काम है जो आप मुझे दूत बनाकर करवाना चाहते हैं? तब देवताओं ने नल से कहा कि आप हमारे दूत बनकर दमयंती के पास जाइए और उनसे कहिए कि इंद्र, अरुण, वरुण, अग्नि और यम देवता तुम्हें विवाह करना चाहते हैं, यानी कि जो इनकी मंडली है, इंद्र की जो मंडली है, यानी चारों देवता तुमसे विवाह करना चाहते हैं, इनमें से तुम चाहे जिसको भी अपना पति स्वीकार कर लो। यह सुनकर नल देवताओं के सामने हाथ जोड़कर कहते हैं कि देवराज, आपका और मेरा वहाँ जाने का उद्देश्य एक ही है। मैंने दमयंती को मन ही मन अपनी पत्नी स्वीकार कर लिया है, इसलिए कृपा करके इस विषय में मुझे क्षमा कीजिए। यह बात देवताओं को अच्छी नहीं लगती, इसलिए सभी देवता नल का रूप धारण करके स्वयंवर में पहुंच जाते हैं। जहां धरती के बड़े-बड़े राजा खड़े थे वहीं पर कई नल भी खड़े थे, क्योंकि वो तो रूप धारण करके आते हैं नल का। यह देखकर सभी परेशान हो जाते हैं कि असली नल को कैसे पहचाना जाए।
लेकिन दमयंती जो है वो जरा भी परेशान नहीं होती। उसने आँखों से ही असली नल को पहचान लेती है और अपना जीवन साथी वो चुन लेती है। इस पर सभी देवता भी उनका अभिवादन करते हैं और नल दमयंती को आशीर्वाद देते हैं और दोनों ही बड़े सुख के साथ जीवन व्यतीत करने लगते हैं। दमयंती ने एक पुत्र और एक पुत्री को भी जन्म देती है। दोनों ही बच्चों, बच्चे भी अपनी माता पिता के समान रूप तथा गुणों से संपन्न है। जीवन बहुत सुख में बीत रहा था, लेकिन समय सदा एक जैसा नहीं रहता। राजा नल जहाँ इतने गुणवान थे, वहीं उनमें एक बुरी आदत भी थी जुआ खेलने की। नल के एक भाई थे जिनका नाम था पुष्कर। पुष्कर अपने भाई नल से अलग रहते थे। एक दिन पुष्कर ने नल को जुआ खेलने के लिए आमंत्रित किया। खेल आरंभ हुआ, लेकिन उस दिन भाग्य नल के साथ नहीं था। वह नल जब नल खेलने के लिए गया तो वो एक एक करके सभी कुछ जुए में हारने लगा। सोना, चांदी, रख रा, रथ, राजपाट सब कुछ वह जुए में हार गया। रानी दमयंती ने एक यह सब जानकर अपने बच्चों को अपने पिता के घर विदर्भ भेज दिया। अपने पिता के घर यानी कि विदर्भ देश उन्होंने अपने बच्चों को भेज दिया। उधर नल सब कुछ हार गया, यहाँ तक कि अपने अप शरीर के आभूषण वस्त्र भी उतार कर दे दिए। केवल एक वस्त्र पहनकर वे नगर से बाहर निकले। दमयंती ने भी अपनी बिना आभूषणों के केवल एक साड़ी में ही पति के साथ दिया और राज्य छोड़कर चले गए। एक दिन राजा नल ने सोने के पंख वाले कुछ पक्षी देखे। नल ने सोचा, अगर मैं ये पक्षी पकड़ लूँ तो इन्हें बेचकर कुछ धन कमाया जा सकेगा। राजा नल ने जो वस्त्र पहना था वह खोलकर उसने पक्षियों पर फेंका, लेकिन राजा नल उन्हें पकड़ तो नहीं पाए, लेकिन पक्षी उनका वह वस्त्र भी उड़ाकर ले गए। आज राजा नल के पास तन ढकने के लिए कोई भी वस्त्र नहीं रहा। इस समय नल दमयंती के दुख का कारण स्वयं को मानने लगे। एक दिन दोनों जंगल में एक पेड़ के नीचे वृक्ष एक पेड़ के नीचे बैठे थे और नल ने दमयंती की साड़ी से ही अपने तन को ढक रखा था। उस समय थकावट के कारण दमयंती को नींद आ गई। तब राजा नल सोचने लगे कि दमयंती को मेरे कारण कितने दुख सहने पड़ रहे हैं, अगर मैं उसे छोड़कर चला जाऊं तो वो अपने पिता के पास चली जाएगी। यह सोचकर, यह सोच विचार करते करते वह दमयंती की साड़ी को आधा काट देता है और उस साड़ी से अपने तन को ढककर दमयंती को वहीं उसी अवस्था में छोड़कर वहाँ से चला जाता है। जब न दमयंती की नींद खुलती है तो वह अपने आप को अकेला पाकर विलाप करने लगती है। भूख और प्यास से भटकते भटकते वह अचानक अजगर के पास जाकर पहुंच जाती है, जहां जैसे ही अजगर उसे निगलने लगता है तभी दमयंती की चीख सुनकर वहां एक शिकारी आ जाता है और उसे अजगर से बचा लेता है। लेकिन जो वो शिकारी होता है वो स्वभाव से बहुत दुष्ट होता है। वह शिकारी दमयंती की सुंदरता पर मोहित हो जाता है और उसे अपनी वासना का शिकार बनाने की कोशिश करता है। लेकिन दमयंती उसे शाप देते हुए कहती है कि यदि मैंने अपने पति राजा नल के अलावा किसी अन्य पुरुष का चिंतन ना किया हो तो इस पापी शिकार का के जीवन का अंत हो जाए। दमयंती के द्वारा कहा गया शाप पूरा होते ही उस शिकारी की मृत्यु हो जाती है। फिर से दमयंती अपने पति को ढूंढते ढूंढते भटकने लगती है। तो एक दिन वो चेंदी नरेश सुबाहु के पास जा पहुंचती है और वहाँ से वह अपने पिता के पास पहुंच जाती है। इस प्रकार दमयंती के सात्विक के प्रभाव से को एक दिन राजा नल ने भी नल के भी सभी दुखों का अंत हो जाता है। दोनों फिर से मिल जाते हैं और उन्हें अपना राज्य पाठ भी मिल जाता है। दोनों अपने राज्य में सुखी सुखी जीवन अपना व्यतीत करने लगते हैं। तो ये था दल nal damiynti ki katha. आशा करती हूँ कि आपको यह कथा अच्छे से समझ आ गई होगी। धन्यवाद।